Hi guys, welcome to my YouTube channel Siksha Diksha. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो आज की मेरी वीडियो है मार्च के current affairs. बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs है गाइस, तो मैं जल्दी से स्टार्ट करती हूँ इनको। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसके साथ साथ आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, Facebook पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप जो इस लिंक के अलावा अगर और कोई पेज को फॉलो करते हो तो वो मेरा पेज नहीं है, बहुत सारे फेक पेजेस बने हुए हैं गाइस। तो आप लोग मेक श्योर कि ओरिजिनल पेज को ही लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। तो उसकी लिंक मैं डाल देती हूँ, आप वहाँ से फॉलो कर सकते हो। इसके साथ साथ ऑनलाइन तैयारी की लिंक भी मैंने डाल दी है, आप उस कूपन कोड से उसको परचेस कर सकते हो। इस टाइम तो होली का ऑफर भी चल रहा है, तो आपको थ्री फिफ्टी में वो जितने भी टेस्ट थे वो सारे मिल जाएंगे। इसके बाद ये ऑफ़र ख़त्म होने वाला है गाइस, तो जल्दी से ख़रीद लीजिए उसको। अगर अभी तक आपने कोई भी अपना एस टी नहीं ज्वाइन की है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही फ़ायदा होने वाला है आपको जितने भी एग्जाम्स हैं उनके लिए। तो चलिए जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये वीडियो। तो जैसा कि मैंने बोला इसमें मार्च के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट current affairs हैं, तो चलिए देखते हैं जल्दी से। पहला है, हाल ही में सुर्खियों में रहे राइस नॉलेज बैंक की स्थापना किस राज्य में की गई? तो मैं आपको बता दूं, ये जो राइस नॉलेज बैंक है ये एक वेब पोर्टल है एंड इसकी आ, इसकी स्थापना बोल सकते हैं हम कि की गई है असम में। स्थापना क्या है, ये एक वेब पोर्टल है, कोई जगह नहीं है जो कि बनाई गई है या, लेकिन एक तरीके से इसको हम बैंक का नाम दे रहे हैं, इसलिए हम लोगों ने लिखा है कि स्थापना किस राज्य में की गई है और की गई है असम में। और मैं आपको बता दूं कि जैसे कि नाम से लग रहा है कि राइस नॉलेज बैंक, तो राइस के बारे में जितनी भी नॉलेज है वो इससे मिलेगी। तो ये जितनी भी नॉलेज है ये किसानों के लिए बहुत काम आने वाली है जो भी चावल की खेती करते हैं। तो चावल की खेती से रिलेटेड सारी चीज़ें, क्या क्या प्रॉब्लम होती है किसानों को, किस तरह के रोग हो जाते हैं धान की खेती में, इसके अलावा किस तरीके से उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है, हर एक चीज़ जो भी कुछ है अच्छी तरीके से उसमें उस पोर्टल पे दी हुई है ताकि किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो, वहाँ से आप अच्छे से नॉलेज ले सकते हो सारा चावल की खेती के बारे में। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, किस राज्य ने युवाश्री अर्पण योजना लॉन्च की है? युवाश्री अर्पण योजना है ये ये लॉन्च की है पश्चिम बंगाल ने, पश्चिम बंगाल। और इस योजना के बारे में मैं आपको बता देती हूँ, लगभग पचास हज़ार बंगाली जो युवा हैं वो इससे लाभान्वित होने वाले हैं। तो ऐसा बोला गया कि ये जो योजना है ये ऐसे लोगों के लिए है जो कि आईटीआई पास आउट है, इसके साथ वो अपना कोई स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहते हैं, यानी कुछ भी ऐसा आ, कोई लघु उद्योग, सूक्ष्म उद्योग कुछ खोलना चाहते हैं, तो उसके लिए जो है सहायता राशि मिलेगी। इस युवा श्री अर्पण योजना के तहत एक लाख रुपए की सहायता राशि मिलेगी और लगभग पचास हज़ार लोगों को आ, बोला जा रहा है कि इससे फ़ायदा होगा। तो ये योजना है पश्चिम बंगाल की युवाश्री अर्पण योजना। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? न्यूज़पेपर आप लोग पढ़ते ही होंगे, बहुत आया था तो आप लोगों को ये याद भी होगा अच्छे से। मनाया जाता है आठ मार्च को और मनाने का उद्देश्य वही है कि महिलाओं के हित में कार्य और कितनी इसमें जब ये होता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है तो हर एक चीज़ में महिलाओं का योगदान कितना है वो सारी चीज़ें लिखी जाती हैं, दिखाई जाती हैं हर जगह। और आपने देखा होगा जितनी भी मैगजीन्स होते हैं, न्यूज़पेपर होते हैं, उसमें जितने भी ऐसी महिलाएँ हैं जो कहीं ना कहीं बुलंदियों पे पहुँची हैं या उन्होंने कुछ हासिल किया है अपने, अपनी दम से, तो उस सारी चीज़ों को प्रमोट किया जाता है जिससे कि लोगों की सोच भी बदले और इसके साथ साथ महिलाओं की जो दशा है उसमें भी उन्नति हो, उसमें भी सुधार हो। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी व्यक्तित्व को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का गुडविल एम्बेसडर चुना गया है? तो ये चुना गया है पद्मलक्ष्मी को। पद्मलक्ष्मी जो कि इंडो अमेरिकन पर्सनैलिटी हैं, इनको संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी, यूएनडीपी के बारे में आप अच्छे से जानते होंगे, उसका गुडविल एम्बेसडर चुना गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। हाल ही में सुर्खियों में रहा किरू जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो किरू जल विद्युत परियोजना स्थित है चिनाब पे, और चिनाब आप जानते हैं जम्मू कश्मीर की नदी है। तो जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में जो चिनाब नदी है उस पर ये किरू जल विद्युत परियोजना बनाई जा रही है। 624 मेगावाट की ये विद्युत परियोजना है और मैं आपको बता दूं इसमें लगभग तिरालीस सौ करोड़ रुपए लगेंगे, तिरालीस सौ करोड़ रुपए की लागत आएगी इस योजना में पूरा होने में, और इसके साथ साथ लगभग साढ़े चार साल लग जाएंगे इसको बनने में, क्योंकि काफ़ी काफ़ी डेवलपमेंट होता है, काफ़ी काम किया जाता है, तब कहीं जाके ऐसी विद्युत परियोजनाएं बनती हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। आपको नाम अच्छे से याद रखना है, किरू जल विद्युत परियोजना, ठीक है, है कहाँ पे? चिनाब, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले के चिनाब नदी पे, ठीक है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसको हम बार्क भी लिखते हैं, बी ए आर सी, का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो नया निदेशक नियुक्त किया गया है अजीत कुमार मोहंती को। अजीत कुमार मोहंती, इनको नया निदेशक नियुक्त किया है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का। तो गाइज भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है अजीत कुमार मोहंती को। और मैं आपको बता दूं ये जो हैं वो भौतिक विज्ञान समूह के भी अध्यक्ष हैं, ठीक है, फिजिक्स के। और इसके साथ साथ अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के बारे में कि कहाँ पर है। तो महाराष्ट्र के मुंबई शहर में भाभा परमाणु केंद्र स्थित है। आप जानते हैं ये होमी जहांगीर भाभा के नाम पे इसे भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र इसका नाम रखा गया है। नाम इसका चेंज कर दिया गया है और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र रखा गया क्योंकि डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने बहुत ही ज़्यादा विज्ञान की, एक तरीके से हम बोल सकते हैं ना, विज्ञान के क्षेत्र में बहुत ही अच्छा कार्य किया था और इसलिए जो इसका नाम था वो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र पड़ा। और अगर हम बात कर लें कि क्या कार्य है इसका, तो जैसा कि आप नाम से समझ ही जाते हो कि अनुसंधान केंद्र यानी कि शोध कार्य होता है, तो इसमें बहुत ही अत्याधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर है जिससे कि जितने भी आपकी जो एटॉमिक साइंस है या इंजीनियरिंग है उनमें जो भी चीज़ें जिन पे भी शोध करना होता है वो यहाँ पर होता है। और इस शोध, ये जो अनुसंधान केंद्र है ये एक तरीके से बहुत ही बेस्ट अनुसंधान केंद्र है। यहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे शोध किए जाते हैं भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र में। और फिर से एक बार हम लोग देख लेते हैं कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का जो नया निदेशक है वो नियुक्त किए गए हैं अजीत कुमार मोहंती। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में डॉक्टर झोरेस एल्फरोव का निधन हुआ, वे किस देश के भौतिक शास्त्री व नोबेल पुरस्कार विजेता थे? तो वे रूस के भौतिक शास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता थे। सेंट पीटर्सबर्ग में इनकी डेथ हुई है और 2000 ईयर 2000 में, वर्ष 2000 में इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रीय परिवर्तनशील परिवहन तथा बैटरी स्टोरेज मिशन के अध्यक्ष कौन होंगे? तो इसके अध्यक्ष होंगे अमिताभ कांत। ठीक है, अमिताभ कांत, इनके बारे में आप जानते ही हैं, नीति आयोग के सीईओ और इसके साथ ही परिवर्तनशील परिवहन और बैटरी स्टोरेज मिशन के अध्यक्ष। और ये पद पे लगभग 2024 तक रहेंगे, या हम बोल सकते हैं ये जो मिशन है एक तरीके से 2024 तक ये मिशन चलेगा। और ये जो परिवर्तनशील परिवहन और बैटरी स्टोरेज मिशन है, इसका उद्देश्य ये है कि सतत, स्वच्छ और एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि पूर्ण रूप से विद्युत पे संचालित ये मिशन है। और बैटरी स्टोरेज, जैसा कि इसके नाम से लग रहा है बैटरी स्टोरेज, तो जितने भी बैटरी के निर्माण है या जितने भी वाहन के जो पुर्जे बनेंगे उसके विनिर्माण कार्यक्रम है ये एक तरीके से परिवर्तनशील परिवहन और बैटरी स्टोरेज मिशन। इसमें ऐसी चीज़ों पे ज़्यादा बढ़ावा दिया जाएगा, ऐसे परिवहन साधनों पे जो कि साझा होते हैं, यानी कि जैसे आपका ऑटो हो गया तो ऑटो में कई लोग ट्रैवल कर सकते हैं, एक ही बार ऑटो में कई लोग ट्रैवल करते हैं, तो इसको ही साझा परिवहन बोला जाता है। तो ऐसे परिवहन के जितने भी पुर्जे होंगे या उनकी बैटरी वगैरह, उन सारे सबका विनिर्माण कार्यक्रम है ये जो मिशन है, और ये 2024 तक ये मिशन रहेगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में केवल महिलाओं की स्पेस वॉक आयोजित करने का निर्णय लिया है? तो ये है नासा। नासा ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि आईएसएस में, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में केवल महिलाओं की स्पेस वॉक आयोजित करने का निर्णय लिया है, नासा ने निर्णय लिया है। और मैं बता दूं आपको, एनी मैकन और क्रिस्टीना कोच ये दो महिलाएं हैं जो कि स्पेस वॉक करेंगी, और ये दोनों महिलाएं निकल करके बाहर आईएसएस से यानी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से निकल कर बैटरी चेंज करेंगी। तो ये शुरुआत की है नासा ने, और ये निर्णय लिया है कि अब से जो भी स्पेस स्टेशन में स्पेस वॉक होगी वो सिर्फ महिलाओं द्वारा ही करवाई जाएगी। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, हाल ही में सुर्खियों में रहा रोम स्टैचुएट किस संगठन से संबंधित है? तो ये संबंधित है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय से, आपराधिक न्यायालय, इंटरनेशनल क्राइम कोर्ट। ठीक है, तो इसमें मैं आपको बता दूं कि जो हाल ही में सुर्खियों में रहा रोम स्टैचुएट के संगठन से संबंधित है, क्वेश्चन तो यही था, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय। हाल ही में मॉरिशस जो कि एक आसियान देश है, वो इस अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का सदस्य बना, और कौन सा सदस्य बना? 124वां सदस्य बना, यानी कि 124 देश हैं जो कि इसके सदस्य हैं, लेकिन चीन और भारत इसके सदस्य नहीं है, और भारत इस न्यायालय की निंदा भी करता है। ठीक है, तो चीन और भारत इसके सदस्य नहीं हैं और ना ही साइन किया है इस रोम स्टैचुएट पे चाइना या इंडिया ने। और मैं आपको बता दूं, आसियान देशों के मामले में दो और आसियान देश हैं जो इसके सदस्य हैं, जिनमें एक है कंबोडिया और दूसरा है फिलीपींस, और तीसरा तो अभी आपका जो जस्ट अभी बना है मलेशिया। ठीक है, लेकिन जो फिलीपींस है वो इसकी सदस्यता छोड़ने वाला है और वो 19 मार्च को 2019 को इसकी सदस्यता छोड़ देगा। तो इसके अलावा बुरुंडी जो था वो 2017 में पहला ऐसा देश बना था जिसने अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय की सदस्यता को छोड़ा था। ठीक है, तो अभी बता दूं मैं कि अभी 124 देश हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय में हैं, लेकिन जैसे ही फिलीपींस इसकी सदस्यता त्यागेगा तो 123 देश हो जाएंगे। ठीक है, और जो अभी हाल ही में जो देश अटैच हुआ है वो है मॉरिशस, जो कि एक आसियान देश है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, आयुष्मान भारत योजना में फ्रॉड को रोकने के लिए किसकी अध्यक्षता में ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप का गठन किया गया है? तो दिनेश अरोड़ा, दिनेश अरोड़ा के अध्यक्षता में, दिनेश अरोड़ा की अध्यक्षता में ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप का गठन किया गया है। और इसमें एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि जो स्वास्थ्य प्राधिकरण है वो भी इसमें है, इस वर्किंग ग्रुप में ज्वाइंट है। और मैं आपको बता दूं कि ये क्यों ऐसा किया गया है, क्योंकि आप जानते हैं कोई भी सरकारी योजना आती है उसमें फ्रॉड ज़रूर होता है, उसमें भ्रष्टाचार होता है। तो ऐसा ना हो, फ्रॉड ना हो कि जिन लोगों को उसका लाभ चाहिए वही लोग उसका लाभ ले सके, कोई ऐसा व्यक्ति ना लाभ ले सके जिसको उसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो इस वजह से इसका गठन किया गया और छः महीने में ये रिपोर्ट भी अपनी देगा। आयुष्मान भारत योजना के लिए इसका गठन हुआ है, इस जॉइंट वर्किंग ग्रुप का गठन हुआ है। और जो अध्यक्ष बनाए गए हैं उनका नाम है दिनेश अरोड़ा। ठीक है, तो इसको आपको लर्न कर लेना है अच्छे से। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हाल ही में सरकार ने किस बाढ़ प्रबंधन कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तो सरकार ने दिया है आपदा प्रबंधन व सीमा क्षेत्र बाढ़ आपदा प्रबंधन व सीमा क्षेत्र कार्यक्रम। तो बाढ़ आपदा प्रबंधन और सीमा क्षेत्र कार्यक्रम ने आ, सरकार ने इस बाढ़ प्रबंधन कार्यक्रम को मंजूरी दी है। इसका नाम है, मंजूरी दी है, इसका नाम है बाढ़ आपदा प्रबंधन व सीमा क्षेत्र कार्यक्रम। मैं फिर से इस लाइन को बोल दे रही हूँ कि हाल ही में सरकार ने किस बाढ़ प्रबंधन कार्यक्रम को मंजूरी दी है, तो कार्यक्रम का नाम है बाढ़ आपदा प्रबंधन, या आप बाढ़ प्रबंधन भी बोल सकते हो, बाढ़ प्रबंधन व सीमा क्षेत्र कार्यक्रम। और मैं बता दूं इसमें होगा क्या, तो मोस्टली जो सीमांत क्षेत्र हैं, जो आपके सीमांत क्षेत्र आते हैं, और उसके अलावा कुछ और जो ऐसे जर्नल जो बोल सकते हैं राज्य हैं या जो सीमांत राज्य हैं, उनके लिए ये बाढ़ प्रबंधन के लिए कार्यक्रम शुरू किया गया है ताकि जो भी बाढ़ आती है या जो भी मृदा अपरदन होती है, सॉइल इरोजन जिसको हम बोलते हैं, ऐसा कुछ अगर होता है तो कैसे उस क्षेत्र को राहत मिले, उस राज्य को राहत मिल सकती है, तो इसके लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं। तो कुछ राज्य जो कि जनरल कैटेगरी के हम बोल सकते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा जो संभावित नहीं है, बाढ़ संभावित नहीं है, उनमें क्या रखा गया है कि उसमें 50 परसेंट जो पैसा है वो राज्य सरकार का होगा और 50 परसेंट पैसा लगाएगी केंद्र सरकार। लेकिन कुछ ऐसे राज्य जो एकदम सीमांत है और जो हम बोल सकते हैं कि जिनमें बाढ़ आने की ज़्यादा संभावना होती है, जैसे कि आपका हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो इस तरह के जो राज्य हैं उनमें, जम्मू कश्मीर हो गया, उनमें ऐसा किया गया है कि 70 परसेंट जो पैसा है वो केंद्र सरकार देगी और बाकी का 30 परसेंट पैसा देगी आपकी राज्य सरकार। और ये टोटल जो बजट है वो लगभग तीन हज़ार तीन सौ बयालीस करोड़ रुपए का है, ताकि बाढ़ से जो है लोगों को राहत पहुंचाई जा सके। कैसे आ, कितना ज़्यादा इस पैसे का यूज़ करके ये लोग बाढ़ से प्रबंध करते, बाढ़ आपदा प्रबंध करते, वो हम देखेंगे आगे। और ये जितने भी सीमांत क्षेत्र हैं उनमें ज़्यादातर मोस्टली ये चीज़ें होंगी। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि हाल ही में किस खेल संघ को राष्ट्रीय खेल संघ के रूप में मंजूरी दी गई है। तो ये आपको याद रखना है कि खेल के बारे में नहीं आप पूछा गया, खेल संघ के बारे में पूछा गया है। तो राष्ट्रीय कैरम खेल संघ जो है, राष्ट्रीय कैरम संघ को मंजूरी दी गई है राष्ट्रीय खेल संघ के रूप में। और एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि इस वजह से भी ये सारे कार्य किए जा रहे हैं ताकि इन गेम्स को भी प्रमोट किया जा सके, क्योंकि ये गेम्स ऐसे हैं जिनके बारे में बहुत सारे लोग जिनको खेलना नहीं चाहते, क्योंकि वो सोचते हैं कि इन गेम्स को खेलने से कोई भी फ्यूचर नहीं बनना है। और अगर गेम्स खेलने हैं तो लाइक बैडमिंटन, क्रिकेट, ये सारे गेम्स ही आपको फ्यूचर दिला सकते हैं। आपका कुश्ती हो गई, आपकी बॉक्सिंग हो गई, लेकिन ऐसा नहीं है। सारे गेम्स अपने आप में इम्पोर्टेंट होते हैं और इसी के लिए ऐसी चीज़ें चलाई जाती हैं ताकि हर एक गेम को या जो भी व्यक्ति हैं जो इन गेम्स को खेलने में माहिर है उनको प्रमोट कर सके सरकार। तो ये जो है राष्ट्रीय कैरम संघ को राष्ट्रीय खेल संघ के रूप में मंजूरी दी गई है और ये लगभग तब तक रहेगा, या तो इकतीस मार्च तक हम बोल सकते हैं, इकतीस मार्च तक रहेगा, या फिर ये भी बोल सकते हैं जब तक अगला आदेश दिल्ली हाई कोर्ट नहीं निकालता है तब तक ये राष्ट्रीय कैरम संघ जो है एक राष्ट्रीय खेल संघ के रूप में रहेगा। लेकिन ये एक अस्थायी जो ये निकाला गया है, ये जो रूल है वो एक अस्थायी रूल अभी निकाला गया है। अभी स्थायी तौर पे राष्ट्रीय कैरम संघ को राष्ट्रीय खेल संघ की मंजूरी नहीं मिली, लेकिन ये एक अस्थायी मंजूरी है और जब तक कि आदेश दूसरा नया पारित नहीं होता है तब तक ये आपका राष्ट्रीय कैरम संघ एक राष्ट्रीय खेल संघ आपका रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आज की क्लियर हो गई। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो गाइस कैसी लगी आपको आज की वीडियो, मुझे कमेंट में बताना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए Siksha Diksha के साथ।